Hello everyone, welcome online study IQ GK. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं मुहम्मद गौरी से संबंधित टॉप 16 प्रश्न। दोस्तों हम topic wise Lucent book history को कवर कर रहे हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, गौर किसके अधीन एक छोटा सा राज्य था? तो दोस्तों जो गौर है ये महमूद गजनी के अधीन एक छोटा सा राज्य था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी कब गौर राज्य का शासक बना था? तो दोस्तों जो शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी है ये ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में, कब दोस्तों? ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में गौर राज्य का शासक बना था। तो इस क्वेश्चन का भी सही आंसर है option number B. Next question है, मुहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? तो दोस्तों मुहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में। कब किया था दोस्तों? ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, मुहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण किसके विरुद्ध किया था? तो दोस्तों मुहम्मद गौरी ने भारत पर जो पहला आक्रमण है कब किया था दोस्तों? ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में किया था। और किसके विरुद्ध किया था? मुल्तान के विरुद्ध किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, मुहम्मद गौरी ने भारत पर दूसरा आक्रमण कब और किसके विरुद्ध किया था? तो दोस्तों मुहम्मद गौरी ने भारत पर जो दूसरा आक्रमण है ये कब किया था दोस्तों? ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में किया था। और किसके विरुद्ध किया था दोस्तों? पाटन गुजरात पर किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में पाटन गुजरात का शासक कौन था? तो दोस्तों ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में मुहम्मद गौरी ने पाटन गुजरात पर आक्रमण किया था। उस समय शासक कौन था? भीम द्वितीय। कौन था दोस्तों? भीम द्वितीय था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, तराइन का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों जो तराइन का प्रथम युद्ध है ये हुआ था कब दोस्तों? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। कब हुआ था दोस्तों? ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, तराइन का प्रथम युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों तराइन का जो प्रथम युद्ध है ये मुहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, तराइन का प्रथम युद्ध का निर्णय क्या रहा था? तो दोस्तों तराइन के प्रथम युद्ध में पृथ्वीराज तृतीय की विजय हुई थी। किसकी विजय हुई थी दोस्तों? पृथ्वीराज तृतीय की विजय हुई थी और मुहम्मद गौरी की हार हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। कब हुआ था दोस्तों? ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, तराइन का द्वितीय युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों तराइन का जो द्वितीय युद्ध है ये मुहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय के मध्य हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, तराइन के द्वितीय युद्ध का निर्णय क्या रहा था? तो दोस्तों तराइन के द्वितीय युद्ध में मुहम्मद गौरी की विजय हुई थी। किसकी विजय हुई थी दोस्तों? मुहम्मद गौरी की विजय हुई थी, पृथ्वीराज तृतीय की हार हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों जो चंदावर का युद्ध है ये कब हुआ था? ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। कब हुआ था दोस्तों? ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, चंदावर का युद्ध किसके मध्य हुआ था? तो दोस्तों जो चंदावर का युद्ध है ये गौरी और जयचंद के बीच में हुआ था। मोहम्मद गौरी और जयचंद के बीच में हुआ था चंदावर का युद्ध। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, चंदावर का युद्ध का निर्णय क्या रहा था? तो दोस्तों चंदावर के युद्ध का निर्णय क्या रहा था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, गौरी की विजय हुई थी। इस युद्ध में क्या हुआ था दोस्तों? गौरी की विजय हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है दोस्तों, मुहम्मद गौरी की हत्या कब हुई थी? तो दोस्तों मुहम्मद गौरी की जो हत्या है ये हुई थी बारह सौ छः ईस्वी में। कब हुई थी दोस्तों? बारह सौ छः ईस्वी में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों एक प्रश्न आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, मुहम्मद गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था? आपके पास चार ऑप्शन है। चार ऑप्शन में से एक आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।